अगर वीडियो आपको एनलेसिस के साथ चीजों को करना है तो यहाँ पे चीजे चल रही है आप इसको यहाँ से भी डिल कर सकते हैं अगर वीडियो आपके एक्जाम के रिलेवेंट हैं लगता है कि एक्जाम में यह डिसकेशन्स यूजफूल हैं रिकॉल हम कर सकते हैं तो प्लीज आप इस वीडियो का छोटा सा सौट नोट्स जरूर बनाएं तो जो पॉलिटी का सब्जेक्ट है उसका यह पार्ट थ्री है आज और यह लास्ट वीडियो है पॉलिटी का इसमें हमारा वीजन 365 का टोटल डिसकेशन्स कम्प्लीट आज हो जाएगा आज हम किन किन चेप्टर पर बात करेंगे तो पहला चुटर हमारा है जो डिसरी ठीक है और जो नेक्स चेप्टर है इसमें देखे सारे मुद्दे है जैसे नियाई धिसो की नियुकती अपार्मेंट आप जज़ेच कैसे है ठीक है जो प्रिजन्स रिफॉर्म है उसमें क्या सोधन संसुधन किया गया है उसमें क्या रिपोर्ट पब्लीज की गई है जो मृत्यू दंड होती है उसमें क्या संसुधन किया गया है उसमें क्या सीधा जो पसान यानि लाइब जो स्ट्रीमिंग चलती है ठीक है कॉश्टोसंस बेंच हेरिंग का हम उसके बारे में भी देखेंगे तो इन सब चीजों पर हमें बात करनी है और कुछ मिसलिनियस टॉपिक है इससे जुड़ा हुआ जो कि वन लाइनर है हमारी इंपोर्टेंट आस्पेक्ट्स ऑफ गवर्नेंस ये चेप्टर हमारा लास्ट इस वीडियो को होगा और आई होप कि सारा का सारा जो डिसकेसंस है वो यूजफूल है और आप ने पार्ट फरस्ट को जिस तरह से लाइक किया है प्यार दिया है प्लीज आप ऐसे ही इसको देखते रहें और एक छोटा सा नोट्स बनाते रहें क्योंकि हमारा मेन पर्पस है एक्जाम को क्रैक करना और एक्जाम तक इस सारे पॉइंट को लेकर जाना ठीक है तो अगर आपको लगता है कि डिसकेसंस आपके यूजफूल है तो प्लीज आप लाइक करो चलिए स्टार्ट करते हैं पब जरी लेटिकेसंस दायर करने के लिए याचका करताओं पर जुर्बाना भी लगाया है जनहित याचका और उसका महत्व क्या है जनहित याचका के तातपर होता है मानवा अधिकारों यथा समानता के अधिकारों की रक्षा करने और ब्यापक लोक महत्व के मुद्दों को उ defined अभी तक नहीं आप समझ सकते हो कि वो questions कहां से पूछेंगे बहुत बड़े से बड़े भविश्वारी वक्ता आते हैं कहते हैं कि train नहीं है यहां से पुढ़ो और अगले साल जब paper होता है तो 60 बिल्कुल साबित हो जाते हैं उनका सारा का सारा sense of humor बिल्कुल finish हो चुका होता है ठीक है तो इसलिए कोई predict नहीं कर सकता है कि इनका logic क्या होता है कैसे questions पूछते हैं तो जो भी topic है उसके बारे में इतना गहनता से पढ़ लो के बाते कहीं से आवे तो अगर हम direct उसको deal नग कर पावे तो जो option है उसको हम eliminate करके सही answer तक पहुँच जाएं तो अगर यह पूछ लेता है कि जनहीत याजका यहनी PIL की जो अवधाना है वो कहां से लिया गया है तो अमेरिकी नियाय प्रणाली से लिया गया है जनहीत याजका का जो article होता है वो 39A पर आधारी था यह अनुछित जो है प्रावधान करता है कि राज जाती धर्म पंथ आधी के आधार पर किसी प्रकार का भेद भाव किये बिना नियाय प्रणान किये जानने का विवस्थ सुनिचित करें ठीक है जनहीत याजका नियालियों दोरा जनता को दी गयक सकती है जनहीत याजका सारवजनिक और नीजी दोनों तरह के कानूनी मामलों में दायर किये जा सकते हैं जनहीत याजका के तहत जिन मामलों पर विचार किया जाता है उनमें से क्या है बंधुगा म मामले आदि सामिल होती रहें जनहीत याचका किसी भी High Court या सिधे Supreme Court में दायर किया जा सकता है ठीक है clear और Supreme Court में किस आर्टिकल के तहर जाते हैं और High Court में किस आर्टिकल के तहर जाते हैं most important हम इसको भी देखेंगे ठीक है अब ये समीती जो है ये आया तो है प्रलिम्स में ठीक है लेकिन मैक्सिमम ये मेंस का कंटेंट हो जाता है ठीक है ठीक है और PIL कौन दायर कर सकता है तो भारत का कोई भी नागरी ये जरुई नहीं है कि आज का करता सोयम पेडित हो ठीक है कोई भी संगठन किन्तु वह ब्यक् दिगत एजेंटे को पूरा करने के लिए नहीं बलकि जनता के हीत के लिए याज का दायर कर सकता है यदि कोई मामला अतिधिक लोक महतोका है तो नियाले उस मामले के संबंध में स्वता ही सज्ञान ले सकता है साथ ही नियाले ऐसे मामलों के लिए वकील भी न्यूक्त कर सक तो ये तीन कंडिशन्स हा जो कि हमने इसको देखा नेक्स्ट टॉपिक है इसमें ट्रिउबनल्स क्या है हाली में सुप्रीम कोट ने कहा है कि राश्ट्री हरित जो अधिकरण है एंजी टी एंजी टी ठीक है प्रादेशिक अधिकार छेत्र के मामले हाई कोट के अधिनस्त है यह निर्ड़ बिसाखा पत्नम के रूसी कोंड़ा पहाड़ियों पर निर्माड कारे को रोकने वाले एंजी टी के एक निर्ड़े के समन्द में दिया गया है तो यह जो बिसाखा पत्नम के रूसी कोंड़ा पहाड़ी पर निर्माड चल रहा है इसको पाकर एंजी टी का नामलों की सुनवाई करता है। सिविल मामलों की सुनवाई करता है। तो ये अगर छेत्र जुडा हुआ है, ऐसे जगों पर या ये जो फिल्ड है, अगर ये प्रभावित हो रहे हैं, किसी भी जो आर्टिफिसियल कार होते हैं, यानि कृत्रि मानो निर्वित कोई काम चल रहा है और ये प्रभावित हो रहे हैं, तो ये एक्षन में आते हैं। रीक है, आगे चलते हैं। अधिकार छेतर के अधिन है, ठीक है। इसके परामर्स के किंद्र सरकार दोरा निक्त किया जाता है। जो अध्यक्ष है भारत का जो CGI हैं, उनके परामर्स पर किंद्र सरकार निक्त करता है। कम से कम दस और अधिक्तम बीस न्याइक सदस और विसे सग इसमें सामिल होते हैं। ठीक है। कारेकाल की बात करें तो पांच वर्स का कारेकाल होता है। पुनह निक्ति के लिए पात्र नहीं होते हैं यानि रिपीट नहीं होते हैं इसके जो मेंबर होते हैं। ठीक है। आई होपस हो कि आप इसको समझ चुके हैं और समझ के हैं। ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अब। नेक्स्ट मारा टॉपिक है नियाधिसों की नियुक्ति एपाइमेंट आफ जजेस। क्या है सुप्रीम कोर्ट में दो वर्स के अधिक समय के बाद नियाधिसों की सभी सुकृत 34 पद पर नियाधिस की नियुक्ति अब होगी। ठीक है। बर्तमान में सिर्ष नियायले में कुल नियाधिसों की संख्या 32 है सुप्रीम कोर्ट के लिए सुकृत 34 है। जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट में टोटल 34 नियाधिस होंगे लेकिन अभी 32 हैं तो इसी का ये बात कहा गया। भारत के समिधान म अनुछेद 121 एक अनुशार संसत कानून द्वारा सुप्रीम कोर्ट में नैधुसों के संख्या निधारित कर सकती है अगर ये कोश्चन सा जाता है कि जो सुप्रीम कोर्ट में नैधुसों के संख्या कम या जादा या और जादा करने का प्रावधान है किस आर्टिकल के द्वारा समिधान में कहा गया है तो आप बताएंगे आर्टिकल 124.1 अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज कहीं पर नोट डाउन जरूर कर लीजिए अर्टिकल 124.1 के द्वारा जो संसद है वो प्रावधान कर सकता है जजोच के संख्या के लिए ठीक है नियाधियो के नियुक्ति भारत के मुख नियाधियो के जो संख्या है कम जादा का आर्टिकल 124.1 लेकिन उनकी जो नियुक्ति है CGI उनके समयत बाकी सुप्रीम को नियाधियो तो आर्टिकल 124.2 उनकी नियुक्ति की बाते की जाती है एक बोडि है एक संस्था है कॉलिजियम सिस्टम के सलाह के आधार पर सुप्रीम कोट के वरिष्ट जो नयायधिस है को सिजियाई का पद्धान करने के लिए उप्युक्त माना जाता है बरतमान सिजियाई द्वारा अगले सिजियाई का नाम का भी सिफारिस हिया जाता है कॉलेजिया में एक ऐसी पड़ाली है जहां एक समीति सुप्रीम कोट और हाई कोट के नियाधीसों की न्यूगती और इस समीति में भारत के मुख्य नियाधीस यानि CGI, सुप्रीम कोट के चार वरिष्टतम नियाधीस और हाई कोट के तीन सदस्य हाई कोट की न्यूगती जह जिए यहां पर बाते क्या कहा जा रहे हैं, जो कोलिजियम सिस्टम में जो भारत के मुख नियाधिस है, यानि CGI की बात की जारी है, Chief Justice of India की बात की जारी है, प्लस मुख नियाधिस के साथ सुप्रीम कोट के चार वरिष्ट नियाधिस, ठीक है, चार कौन जो वरिष्ट ठीक है उसके बाद ये राष्टपती को अपना अनुसंसा देते हैं और राष्टपती उनको परधन कराते हैं ये तब होता है जब सुप्रीम कोट की बाते होती है अगर वहां पर हाई कोट के जजू की निवक्ति की बाते आ जाती है तो वहां पर क्या होता है कि जो हाई कोट के तीन सदस्य होते हैं उनको भी हाँ पे सामिल किया जाता है और हाई कोट के किस तीन सदस्यों को जिस हाई कोट में अपायमेंट होना होता है ठीक है तो यहाँ सब समझ गए कि हाई कोट की बाते होती है तो जिस हाई कोट में निपती की बाते होती है वहाँ के हाई कोट के त ठीक है हाई कोर्ट कोलीजियम का नेति तो बरतमान मुख नयाधिस और उस नयाले के दो बरिश्टम नयाधिस करते हैं ठीक है चलिए नेक्स्ट टॉपिक हमारा है कारागार जेल यानि कारागार यानि जेल सुधार क्या है यानि प्रिजन्स रिफॉर्म क्या है हाली में राष सूची का विशय है, ये questions important है, ये aspects important है, sorry questions नहीं, ये line बहुत important है, please आपनो down कर लेना, कि जो करदागार होता है, उसमें जो रखे के व्यक्ति होते हैं, वो किस के विशय होते हैं, समर्थी सूची के विशय होते हैं, ठीक है, संग सूची राज सरकारों के कारागार नियमावलियों द्वारा सासित होता है, अगर ये बात भी पूछेगा कि उनको किस अधिनियम के द्वारा ये सक्ति दी गई है, पावर दिया गए, तो कारागार अधिनियम अधिनियम और संग सासित प्रदेशों को नियमित माकदसन और सलाह प्रदान करता रहा है करता है ठीक है राश्ट्री अपराद रिकार्ड विवरो एंसी आरबी अपराद और अपराधियों के बारे में सूचना के प्रसार किंद्र के रूप में कारे करता है ठीक है अंतर राज्जी और अंतर राश्ट्री अपराधियों के बारे में सूचना का संग्रा समन्वे और ठीक है, तो आप ये लाइन भी याद रखना कि जो NCRB है वो अंतर राज्जी के सासाथ अंतर राश्टी अपराधियों के बारे में भी सुचना का संगरा और समन्वय और प्रसार करना होता है, ठीक है, क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरों के करमचारियों को प्रसिक्छन सुचना प्रदान करना होता है, अपराधि ब्यक्तियों के फिंगर्प्रिंट रिकॉर्ड के राश्ट्री भंडारगिड के रूप में कारी करता है, NCRB द्वारा जारी की जाने वाली रिपोर्ट, टोटल देखें, तीन रिपोर्ट जारी करता है, यहां से भी कोश्चन्स आ सकता है और आया भी है, कि भारत में दुरघटना वस व्रित्यूँ और आत्मेहत्याय ठीक है, यांनि अचिडेंटल सब्स frozen days and suicide in India, यह पहला रिपोर्ट यह हो गया, भारत में अपराध यानि crimes in India, दूसरा रिपोर्ट यह हो गया, ठीक है, और तिसरा क्या है, भारत में जेल सांख यानि Prison Statistics India, आप इसको PSI, इसके नाम से भी आता है, तो आपको confused नहीं होना है, यह total तीन रिपोर्ट कौन जारी करता है, NCRB, National Crime Record Bureau, यह जारी करता है, ठीक है, करागार सांखेकी, यानि PSI, रिपोर्ट 2021 के बारे में, क्या रिपोर्ट में आया है, सो PSI, राष्टिय प्राधिकोट ब्यूरोद्वारा, जारी की जाने वाली प्रमुख वार्सिक रिपोर्ट में से एक है, जो total तीन करता है, उसमें से एक है, इस रिपोर्ट में विबीद प्रकार के आंकड़े प्रदान किये जाते हैं, जैसे कि अलग-अलग प्रकार के कराग करागार सांके क्यों की संख्या वा प्रसिक्षन, करागार वा बजट पर बै आती है, रिपोर्ट के मुख बिंदियों क्या-क्या है, जो विचारा धीन है, जो under trial कैदी है, कि जो उच संख्या है, भारती करागारों में प्रतेक 10 में से 8 कैदी अपनी सुनवाई का इंतिजा कर रहा है, ठीक है, यह रिपोर्ट का पार्ट है, उत्तर प्रदेश के करागारों में बिचारा धीन कैदीयों की संख्या सरवाधिक है, जो under trial कैदी है, ठीक है, उनकी संख्या सबसे ज़्यादा पुरे भारत में किस राज में है, तो UP में है, यह आप याद रखेंगे, यह UP pieces के लिए important content हो जाता है, इसके बाद बिहार और महराष्ट, जो विचारा धीन कैदी है, यानि जो under trial कैदी है, उनकी सबसे ज़्यादा संख्या अगर कहीं पह है, तो तरप्रदेश, फिर बिहार, UP, फिर बिहार, उसके बाद महराष्ट, ठीक है, यह आपको याद रखना ह बंचित वर्गों के कैदी, 67.5% जो कैदी है, वो अनुसूचित जन जाती और अन्य पिछडे वर्ग समुदायोस है, यानि जो पूरे कैदी है, ठीक है, उनमें से जो बंचित वर्ग के कैदी है, वो 67.5% कैदी वो में, कौन-कौन है, SC, ST और OBC, बिचारा धीन कैदियों मे से 80% समाच के वंचित वर्गों के हैं, ठीक है, तो कहिन के हमारे Development of India को भी दिखाता है, कि हमारा भारत की इस दिशा में जा रहा है, और जब इस एक वंचित वर्ग के ही कैदी विचारा धीन है, ताकि क्या कारण है, कि भारत का जो सबसे ज़्यादा आवादी है, इनही, SC, BC, ST और OBC को मिलकर हमारे भारत का सबसे ज़्यादा population है, और यही सबसे ज़्यादा विचारा धीन कैदियों की संख्या है, तो क्या कारण है, इसमें क्या सुधार किया जा सकता है, ठीक है, बजट एमाम बुनियादी धाचा, 2021-22 के लिए सुख्रित बजट में, 2020-21 की तुल अत्याधोनिक सुरक्षाओं का अपयोग करने के लिए, ठीक है, माध्यम से राजियों और संख, छेत्रों को निमलिखित के लिए तीन वित्ती सहायता, नुदान सहायता के रूम में प्रदान करने का निर्ण लिया है, कारणारों की सुरक्षा बढ़ाना, सुरच्छात्मक प्रसासन, कारेक्रमों के माध्यम से कैदियों के सुरक्षा और पुनर्वास कारे को सुविधा जनक बनाना, इस पर्यूजना की अवधी पांच वर्स, यानि 2021 से 26 तक के लिए करना, यह आप याद रखना डेट 2021 से 2026, ठीक है, चलिए आगे चलते हैं मिर्त्यूटन, डेथ प्रक्रिया का पुनर्विलोकंस आरम किया है, जिसके द्वारा नियायाले मिर्त्यूटन के बारे में, क्या है, जब किसी ब्यक्ति को उचित कानुन सुनवाई के बाद, अपराद की सजा के रूप में, मौत की सजा दी जाती है, तो से मिर्त्यूटन कहा जाता है, अत्यधि प्राचीन काल से इसका उपयोग दंड के एक तरीकी गुरूप में किया जा रहा है भारत में मितुदंड और इसकी रूप रेखा भारत में चुनिंदा देसों देसों में सामिल है जो अलग-अलग कानून के दहात में दंड को बरकारा रखे हुवे हैं तक चारसो अठासी आनी फोर एटी-एट ऐसे कैदी जने मितुदंड की सजा दी गई है आप ये टाइमिंग भी याद रखना कि दो हजार एक इस के आन्द तक अगर बात करें तो चारसो अठासी आनी फोर एटी-एट कैदी ऐसे हैं को मितुदंड की सजा सुनाई गई है मितुदंड को बनाए रखने रखते हुए अधिक कानुनों को भी प्रस्तावित किया गया है जैसे कि पंजाब और मत्वदेश में जहरेली सराब पीने से होने वाले मित्यू के लिए जहरेली सराब बेचने वाले व्यापारियों के अंतर नेहित उचित प्रतिक्रियात्मक सुरच्छा उपयोगों उपायों और इस प्रक्रिया के कार्ण मितु दंड की समयधानिक्ता पैसता को बरकरा रखा है जो कि न तो मनमानी है और नहीं नियाधिसों की अतिधिक बिबेका धिकार में है हाला कि इसे भविस में दंड देने के नियाधिसों के लिए आजीवन कर आवास मित्यु दंड के बीच निर्ड़े करते हुए एक रूप रेखा प्रदान करना है मौत की सजा के संदर में महत्पुड न्याइक निर्ड़े बच्चन सिंग बनाम पंजाब राज उननी सो असी ठीक है कोट के लिए अया अनिवार है कि वह फासिक सजा देने का फैसला सुनाने से पहले उत्यजक परिस्थितियों वह अपराद का तुलनात्मा परिच्छन करें केवल रेरेष्ट ओफ दरेयर यानि दुरलभ मामलों में ही मित्युदंड का उपयोग किया जाएगा ये बाते कहा कहा गया है बच्चन सिंग बनाम पंजाब राजवाद 1980 आप इसको याद रखेंगे माच्छी सिंग बना पंजाब राजवाद 1983 अपराद को अंजाम देने के तरीके मकसद अपराद की और सामाजिक प्रकृति अपराद की कम्भीर्ता और पेडित के ब्यक्तितु की पहचान ये 1983 आप इसको याद रखेंगे सत्रुगहन चौहान बना पंजाब भारत संगवाद 2014 मौत की सजा के क्रियानवन में अंतारकिक अत्यधिक और अनुचित देरी करना यातना के बराबर है और यह सजा को कम करने का आधार है सत्रुगहन चौहान बना भारत संगवाद 2014 मौत की सजा के क्रियानवन में अत्यधिक और अनुचित देरी करना यातना के बराबर है और यह सजा को कम करने का एक आधार बनता है ठीक है थोड़ा से यहां से देख लेते हैं कि भारत मितुदंड से समधित समयधानिक और काणुणी प्रावधान क्या है सात्वी अनुचि के बात करें तो आपराधिक कानुनों और आपराधिक प्रक्रिया समवर्ती सूचि का विसे है इसके चलते मितुदंड से समधित रखना देखे जो सात्वी अनुचि है इसमें सक्तियों का बटवारा किया गया है राज संघ ठीक है और समवर्ती एक बात याद रखना है कि अपराधिक प्राधिक प्रक्रिया समवर्ती सूचि का विसे है इसके चलते मितुदंड से समबंधित कई कानुन मौजुद है इन दोनों में आपको कन्फ्यूज नहीं होना है वहाँ पर कारागार जो है वो राज सूचि का विसे है और यहाँ पर समवर्ती सूचि की बाती की जा रही है समवर्ती सूचि क्या होता है जहाँ पर राज भी ऐसा विसे जिस पर कि राज भी फैसला कर सकता है और उस पर के प्रभावी कौन होगा जो केंद्र होगा उसका फैसला प्रभावी मना जाता है अहीं आपर अनुछेद 21 क्या कह रहा है वीधी द्वरा इस्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंता से वंचित नहीं किया जा सकता ठीक है आर्टिकल 72 क्या कहता है इसमें राष्ट्रपती और आर्टिकल 161 क्या कहता है राजपाल को छमा दान करने की सकती का उलेक है अगर राष्ट्रपती की बात करें तो जो पाड़न पावर है 72 के द्वारा है और राजपाल की बात करें तो 161 की बात है कि इसके आर्टिकल के अ पावर होता है, दो मामलों में कम हो जाता है, एक मित्यु दंड को माप करने का ठीक है, और एक जो सैने न्याले के द्वारा मामला होता है, वहाँ पर जो राजिपाल होते हैं, उनकी पावर कामनी करती हैं, वहाँ पर राश्टपती प्रभाग रहते हैं, बाकि सेम जो पावर है और राष्टपति और राजपाल दोनों को है समिधान में 72 से राष्टपति और 161 से राजपाल को यह सकती है किसी को माप करने के ठीक है भारती दंड सहिता 1860 यह सहिता भारत के मितुदंड प्रावधानों को निधारित करती है साथ इन में उन अपराधियों को सुची बद किया गया है जिन के लिए मितुधन की सजा दिया जा सकता है ठीक है तो ये जो IPC है 860 आप इसको रिमेंबर रखेंगे चलिए अब आगे चलते हैं विविध सेवा प्राधिकर्ण Legal Services Authority LDSA ठीक है क्या है हाली में अकिल भारती जिला विधिक सेवा प्राधिकर्ण यानि LDSA की पहली बैटक हुई थी प्रधान मंत्री ने न्याय पालिका से विचाराधिन कैदियों की रिहाई में तेजी लाने का आगरह किया है इसलिए यह चर्चा में बना हुआ है विधिक सेवा प्राधिकर्ण अधिकर्ण 1887 के बारे में क्या है यह कानून समान विशेस्ताओं वाले एक राष्ट ब्यापी नेटवर्क को इस्थापित करने के लिए बनाया गया था ताकि कमजोर वर्गों को निसुल्ख और बहतर कानूनी सेवाई प्रधान की जा सके सम्विधान के आर्टिकल 49A यानि 39A समाज के गरीब कमजोर वर्गों क के लिए निसुल्ख कानूनी साहता प्रधान करने का प्रधान करता है साथ ही सभी के लिए नियाय सुरुचित करता है ठीक है तो यहां से आप यह आर्टिकल याद रिखें कि जो आर्टिकल 49A है यह क्या है कि जो समाज के बंचीत वर्ग हैं जो कमजोर वर्ग हैं उनको नि याद रखेंगे कि निसुल्क कानूनी सहायता ठीक है इसका जो इस्थापना था जिला विधिक सेवा प्राधिकरण का क्या है विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम L.S.A. 1987 में इस्थापित हुआ था नियुक्ति जो होती है उच्छ नियाले के मुख नियाधिज के परामर से राज सरकार राज के हर जिले के लिए DLS से कगठन किया जाता है DLS यानि जिला विधिक सेवा प्राधिकरण यानि जो डिष्टिक लिगल सर्विस एथोर्टी है इसकी बात की जा रही है ठीक है ना चलिए अब आगे चलते हैं निसुल्क विधिक सेवा साहता प्राधिकरण क्या है उचतम नियाले विधिक सेवा समीती उच नियाले विधिक सेवा समीती राज विधिक सेवा प्राधिकरण जिला विधिक सेवा प्राधिकरण तालुका विधिक सेवा प्राधिकरण ठीक है इसमें विचारा धिन कैदि से समथत कुछ समद्रादानिय क्या है आर्टिकल जो 14 है進行 प्राधान करता है कि राज भारत के राज चेत्र के किसी भी ब्यक्ति को कानून की समख्ज समता याणि समानता कानून में समान सरक्षड सम्द्री सरक्षड से बंचित नहीं करेड़र देखे, एक चीज होता है समता, एक होता है समानता, क्या होता है ये, हम तो समानता के लिए पढ़े हैं कि समानता गतिकार, ये समता वर्ड क्या है, आर्टिकल 14 में इसका भी बाते की जाती है, और इसका भी बाते की जाता है, देखे, समता क्या होता है, जैसे मान के चलिए, य यह खर्गोस है, ठीक है, खर्गोस है, यह यहाँ पर कचुआ है, ठीक है, अब यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस है, यह टोटल है, दस कीमी का, अब इन दोनों को रेश्म प्रतिभागी बनाया गया है, अब आप खुछ से एक बात बताना कि जो कच्छुआ है और जो खरगोस है और जो कच्छुआ है ये 10 केमी का जो डिस्टेंस है इन दोनों को दोड़ना है सेम टाइम पिरियेड में इनको दोड़ना है साथ मिनट में यहां पहुँचना है अब एक बात बताना कि क्या इनके सा न्याय है, खर्गोस तो यहां तक जा सकता है, लेकिन कचुवा जा सकता है, भाई उसकी जो सारीरिक छमता है, वो खर्गोस के मुकाबले तो कम है न, बौधिक छर्मता हो सकता है आगे, लेकिन यहां पर फिजिकल रिक्वार्मेंट है की नहीं है, मुझे बतावा, यहां से य आने के लिए requirement किसकी है, body के physical requirement की जोड़त है न, जो कि खरगोस के मुकाबले को होना अची लेकिन कचुआ हर एक parameter में खरगोस से कम है physically requirement में, तो यह तो हो गया समानता कि यहां से यहां दोनों को साथ में जाना है, लेकिन समता क्या होता है, जो कचुआ है, कचुआ का जो distance है, उसको यहां से कर दिया जाएगा, कि भाई तुमको यहां से दोड़ना है और खरगोस को यहां से दोड़ना है, क्यों? क्योंकि यह physically fit नहीं है न, खरगोस के मुकाबले तो कचुआ यहां से दोड़ेगा, खरगोस यहां से दोड़ेगा, यह जो gap है, इस gap को इनकी जो body का requirement है, body requirement का, जो fitness का gap है, उस gap को खतम करने के लिए इनको इतना दिया गया है आरक्षण, reserve duration, कि भाई तुमको यहां से खड़ा होना, या तुम्हारे body requirement का जो ब्यक्ति होगा, उसको यहां से खड़ा होना होगा, और खरगोस के parameter के जो ब्यक्ति होंगे, उसको यहां से खड़ा होना पड़ेगा, तो इसको कहते हैं, इस process कहते हैं, समता, समता कहते हैं, यह है समता और ये है समानता ठीक है न अब आगे चलते हैं और उछेद बीस दो क्या कहता है यह प्रावधान किसी भी ब्यक्ति को यह कहीं अपराध के लिए एक से अधिक बार ठीक है अब योजित या दंडित नहीं किया यानि जो कोई ब्यक्ति है जो कोई अपराध किया है उसको स दीवन और ब्यक्तिकत स्वत्ता की गारंटी देने वाले मौलिक अधिकार के तोरित सुनवाई का अधिकार भी दिया जाता है आर्टिकल 22 क्या कहता है यह निर्देश देता है कि गिरपतार किये गए किसी भी ब्यक्ति को अपनी पसंद के वकिल से प्रामर्स करने अपना ब तहट लागू करवाने उद्यस से सुप्रीम कोट और हाई कोट जा सकता है आर्टिकल 32 32 सुप्रीम कोट आर्टिकल जो 226 है इसके तहट वह हाई कोट तोरित जा सकता है ठीक है तुरंद अपनी सुनवाई के लिए अपनी बचाओ के लिए ठीक है आर्टिकल 49 से क्या है में गरीब और कमजोर वर्गों को निसुल्क कानूनी सहायता प्रदान करना ठीक है यवं सभी के लिए नियाय सुनशित करना ठीक है तो आप यह आर्टिकल भी याद रखेंगे और I hope तो कि आपको आर्टिकल 32 और आर्टिकल 22 पता होता है और पता होगा ठीक है समिधान पिट सिधा प्रशान के बारे में सुप्रीम कोर्ट की कारवाई का सिधा प्रसाण ई-कोर्ट पर योजना के तहत तीन चरण का हिस्सा है इ-कोर्ट पर योजना नeliaय पालिका में सूचना और संचार प्रद्योगिकी का उपयोग करने को बढ़ावा देने का एक पहल है 2018 में स्वपनिल त्रिपार्थी बनाम सुप्रीम कोट मामले में सिर्ष नियाले ने निड़े दिया था कि अदालती कारवाई का सिधा प्रसान समिधान के अनुछे 21 के तहत नियाय तक पहुँचने का अधिकार है ठीक है नियाय तक पहुँचने का अधिकार की बात सुप्रीम कोट करता है ठीक है नियाले की करवाई का प्रकासन समिधान के अनुछेद 129 का एक पहलू है इस अनुछेद के अनुसार सुप्रीम कोट अभिलेख नियाले यानि कोट आप रिकॉर्ड की बात करता है बरतमान में 6 हाई कोट गुजरात, उडिसा, करनाटक, जारखंड, पटना और मध्ध प्रदेश अपने यूटूब चनल के माधम से अदालती कारवाई का सिधा परसान कर रहे हैं न्याय पालिका को अधिक कुसल और सुलब बनाने के लिए अन्यमंच क्या है, सुपेश क्या है, न्याले की दक्षता में सहायता के लिए सुप्रीम कोर्ट का पोर्टल यानि सुप्रीम कोर्ट पोर्टल और असिस्टेंस इन्स कोर्ट एफिसियंसी, यह क्रितिम बुधिमता यानि artificial intelligence की बात कर रहा है का आधारी को उपकरण है जो प्रासंगिक तत्थियों और कानूनों को एकत्र करता है तथा उन्हें नयाद हिसों को उपलब्ध कराता है नेक्स्ट क्या है सुवास यह क्या है यह सुप्रीम कोर्ट के निर्ड़े का इस्थानी भासा में अनुबात करने के लिए एक artificial intelligence उपकरण है ठीक है फास्ट प्रडाली यह क्या है electronic records का तेज और सुप्रडाली क्या है और इसको बताईए कोर्ट के संदर्भ में तो आपको बताना पड़ेगा कि यह क्या है यह electronic record है जो कि तेज और सुरचित transmissions करता है recorder का भाई यहां से वहां अगर उचाना है तो पेपर के जरी यह समय लगेगा और electronic माध्य हमसे चीज़े बहुत जल्दी facts हो जाती है सुचनाय पहुंच जाती है और इसमें paper lace कारिवाई भी है ठीक है फास्ट्रेक specials court यह क्या होता है जो फास्ट्रेक specials court है का गठन प्रयोजित योजनाओं के तहत किया जाता है यह बलातकार के साथ साथ लेंगे कपराद के अपरासे बालकों के सरक्षड यानि पॉसकों के अधिनियम के तहत समधित मामलों के सुनवाई करता है ठीक है न इ कोट परयोजना के तहत सुरू की गई चार नई पहले क्या है virtual justice clock नियाले से बिड़े महतपूर आकडों को प्रदर्शित करती है इन आकडों में दैर किये गए निप्टान किये गए और लंबित मामलों का विब्रण सामिल होता है justice mobile app 2.0 क्या है यह app नियाईक अधिकारियों के लिए सुरू किया गया है इसके माध्यम से लंबित मामलों और मामलों के निप्टान पर निगरानी रख सकेंगे इससे नियाले और दैर मामलों को प्रभावी प्रबंधन सुनशित हो सकेगा digital code क्या है इस पहल के तहट नियाध हिसों को अधालत में record डिचली रूप से उपलब्ध कराए जाएंगे इससे नियाले करवाईयों में कागज रहित बनाने में मदद मिलेगा ठीक है एस थ्री वास क्या है बेवसाइट इसके तहट जिला नियाध प्राइलका से समधित विशे सुचनाओ और सेवाओं को प्रकासित करने के लिए बेवसाइट का निर्माड उन्हें समरूप बनाना उनका उपयोग और प्रबंधन सामिल है तो यह वर्चुल जस्टिस क्लॉक आप नोट करेंगे जस्टिस मोबाइल एप 2.0 नोट करेंगे डिश्टल कोर्ट नोट करेंगे और एस थ्री वास मोबाइल यह जो बेवसाइट है आप इसको भी नोट करेंगे इसको दो से तीन बार पढ़ेंगे तब जाकि आपको यह क पहल क्या है ठीक है बंद कमरे में सुनवाई के बात करें कैमरा प्रोसेडिंग की बात करें तो सुप्रीम कोट ने बलातकार के मामलों में बंद कमरे के सुनवाई करने से समधी दाजका को खारिच कर दिया है खुली अदालत सुनवाई के विपरीत बंद कमरे में सुनवाई गोपनी तरीके से की जाती है इस प्रकार की सुनवाई समवेदन सील मामलों में नयाले के विबेक के अनुसार की जाती है इसके माध्यम से वाद में सामिल, पच्छकारों की सुरक्षा और निज्टा को भी सुनचित की आ जाता है ऐसी सुनवाई विडियो कॉन्फरेंसिंगं माध्यम से या बंद कमरे में की जाती है जनता और प्रेस को इस प्रकार की सुनवाई से दूर रखा जाता है कारण क्या है ऐसी सुनवाईया नियाईक अलगाव नपुन सकता जैसी ब्यवाहिक विवादों के मामलों यानि पारिवारिक अदालतों में की जाती हैं इसके अतरिक्त अंतर आतंगवादी गत्विधियां गवाहों की गवाही के दोरान नियाले में विवेका नुसार उनकी रक्षा और राष्टी सुलच्चा को बनाय रखने के लिए किया जाता है पूर्ण नियाले बैठक क्या है फूल कोर्ट मिटिंग भारत के मुख नियाधिस इजियाई ने पूर्ण नियाले की एक बैठक बुलाई है पूर्ण नियाले की बैठक से तात पर ऐसी बैठक से है जिन में नियाले के सभी नियाधिस भाग लेते हैं वाला कि इसके आयोजन को लेकर कोई लिखित नियम नहीं है, नियाली परंपरा के अनुसार, नियाय पालिका के महत्कुल मुद्धों पर चर्चा करने के लिए भारत के मुख नियाधिस द्वारा पुण नियाले के बैठक बुलाई जाती है, ठीक है तो इसका मोटिव हम समझ समक्ष बिद्यमान समस्याओं के निप्टान और नियाले के प्रसासनिक ब्यवहार में कोई भी संसोधन करने के लिए एक सीधा साजा समाधान पर पहुचने है तू ये बैवस्था किया गया है, उच्चतर नियाय पालिका में भासा, Language in Higher Judiciary समिधान के अनुच्छेद 348 एक के नुसार जब भी किसी संसद विधी द्वारा अन्य था उपबंध न करे तब तक सुप्रीम कोट और प्रतेक हाई कोट के जो सभी कारवायों की भासा होगी वो अंग्रेजी होगी Article 348 एक के नुसार जब तक कि संसद विधी द्वारा अन्य था उपबंध न करे तब तक सुप्रीम कोट और प्रतेक हाई कोट का जो कारवायों का भासा होगा वो अंग्रेजी होगा संसद वारा अभी तक की समद में कोई कानुन नहीं बनाया गया है उनुच्छेद 348 दो के अनुसार किसी राज का राजपाल राष्ट पती के पूरु सहमति से उस राज के हाई कोट की करवायी के लिए हिंदी या उस राजी में राजी के सासन समंधी उद्धस्यों के लिए प्रियोग होने वाली किसी अन्य भासा के प्रियोग के नुमत्ती दे सकता है हलाकि हाई कोट द्वारा पारित निर्ड़े डिक्रिया आदेश अंगरीजी भासा में ही होंगे तो जो आर्टिकल जो आर्टिकल 348 एक है और आर्टिकल 348 दो है यह आपको रिमाइंड रखना है जब तक संसद बिधी के द्वारा अन्य था उबंध न करे भासा के लिए किस भासा में बाते की जाएगी कारी किया जाएगा तब तक हाई कोट और सुप्रीम कोट अंग्रेजी भासा के इस्तेमाल करेंगे और जो 348 दो है इसमें राजिपाल सम्मंधित हाई कोट को भासा का आदिश दे सकता है कि कि इस भासा में करवाई हो या तो हिंदी हो या उस राज का कोई रिचिनल भासा हो इसके लिए राष्टपती से जो पर्मीशन है वो लेना पड़ेगा उनके पूर आग्या से कुछ मिसलेनियस टॉपिक है इससे जुड़ा हुआ उसकों देख लेते हैं टेली लाव सेवा क्या है नियाय विभाग और नालसा ने कानूनी सेवाओं के एकिकल्ण वित्रण पर एक समझोता ग्यापन पर हस्तक्षर किया है समझोते के नुसार नालसा प्रतिक जिले में केवल टेली ला कारकरम के लिए 700 वकीलों को सिवाय प्रदान करेगा पैनल में सामिल किये गए वकील रिफ्रल वकीलों के रूप में भी काम करेंगे यह मुकदमे बाजी से पहले के चलड में विवाद से बचने में सहायदा करेंगे साथ ही विवाद समाधान तंत्र को भी मजबूत करेंगे टेली ला जो पहले 2017 में बिधी और नियाय मंत्राले के अंतरगत उपाय को सुझाती है ठीक है टेली लाव पहल कारूनी मदद मामले मांगने वाले हासिये पर रहे लोगों की कारूनी सहायता को अधिक महतु देती है यह एक लाख ग्राम पंचायत में कौमन सर्विस सेंटर से उपलब्ध टेली वीडियो कॉनफरेंसिंग और सरचना कोप्यो समझ गये कि टेली लाव सेवा क्या है ठीक है ब्राडकास्ट पोर्टल अब देख लेना प्लीज सारीक स्वायता और अखंडता ये क्या है हाली में सुप्रीम कोट ने निर्ड़े दिया है कि किसी भी ब्यक्ति को टीका क्रण के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता क्योंकि स समिधान का अनुच्छेद 21 के तहट सारीक स्वायता और खंडता की रक्षा भी सुनचित की गई है नियाले ने यह भी कहा है कि सरकार लोग स्वास्त हितों के लिए ब्यक्तिगद अधिकारों पर प्रतिबंध लगा सकती है हलाकि ये प्रतिबंध सुप्रीम कोट दारा अनुपा दिकता ठीक है सारीक स्वायता और खंडता बच्चों सहीत प्रतेक मनुष्य का अपने सरीर की स्वायता और आत्म निर्ड़े का अधिकार है सहमती के भीना सरीर में अनुचित हस्तचेप का उलंगन नहीं किया जा सकता लेकिन आप याद रखना कि जो बाते कही ग पूल नहीं माना जाएगा उसका कर्ण गया था ठीक है कि जो सरकार है न लोग बवस्था के हितों में ब्यक्तिकत अधिकार पर प्रतिबंभ लगा सकती है ठीक है ऐसा कोई वाइरस ऐसा कोई रोग है जिसका ब्यक्टनेशन आपको लगवाना ही है नहीं तो वो संक्रमन का रूप ले लेगा लोगों में और सारी संक्रमित हो जाएगी तो वहाँ पर आप आर्टिकल 21 का बहाना नहीं मार सकते कि आर्टिकल 21 के तहत हम नहीं लगवा सकते हमारे बाड़िप हमारा अधिकार है क्यों क्यों हाँ पर लोग बिवस्था की बात आ गई न ठीक है तो आप के जो व्यक्तिगत अधिकार आर्टिकल 21 के तहत दिया गे उसके प्रतिबंद लगाया जा सकता है ठीक है चलिए आगे चलते हैं सील बंद आवरण नियाय सास्त्र क्या है सुप्रीम कोर्ट और निचली अदालतों दारा उपयोग की जाने वाली एक प्रथा है जिसके तहत स इस सील बंद आवरण के सिधानतों को परिभासित नहीं करता है ठीक है तो अगर ये लाइन आ जाता है तो ऐसा नहीं कि ये ये बलब प्रथा है तो ये कहीं सीन किसी कानून में होगा नहीं कोई भी विशेष कानून इस सील बंद आवरण के सिधानतों को परिभासित नहीं करता है ठीक है आवसकता क्यों है लेंगिक उत्पीडन या बाल सोसर के पीड़तों की गरिमा और रक्षा करना सुरक्षा के अभाव से उनका भावी जिवन प्रावी तनो जिसको पाके सारी की सारी जो बाते वो सिलबंद फॉर्म में डाकुमेंट मांगे जाते हैं ठीक है यह जो ट्रांजिट अगरी जमानत है अपली जब इसको देखना ठीक है समिधान पीट इसको देख लेते हैं हाली में सिज्ज याई ने आसवासन दिया है कि सुप्रीम कोट में कम सकम एक समिधान पीट पूरे वर्स कारे करती है क्या होता है ठीक है सो बरतमान में सुप्री इन में से 5 या अधिक नियाधिस किसी मामले की सुनवाई करते हैं तो समुझान पीठ हैं कि क्या होता है बरतमान में लगभग गठन आवसकता पढ़ने पर भारत के मुख नियाधिस द्वारा और इस्थाई आधार पर किया जाता है समिधान पीठो को जो गठान है केवल तभी किया जाता है जब नीवलिखित में से एक या अधिक परिस्तियां मौझूद हो क्या क्या समिधान का अनुछे 243 जब किसी मामले में समिधान की व्याख्या से सवदित कानून या को कोई महत्वपूर प्रस्ण सामिल हो दूसरा क्या है आटिक लेक्सो पैतालीस तीन जब भारत का राष्टपती अनुछे 243 के तहट किसी तत्थ या कानून के प्रस्ण पर सुप्रीम कोट से राय लेता है या राय मांगे ठीक है जब किसी कोट को दो या तीन नियाधिसो व कि पीठ द्वारा एक दिये गए किसी नियाधिसों के एक पीठ का संदेव्यक्त करती है तो वह पीठ फैसले के अपनर विचार के लिए मामले को एक बड़ी पीठ को भेजती है और भेजने का नियाधिसो लेती है तो ये हो गया हमारा समिधान पीठ तो हम समझ गया कि दिया हो उपर अचनात्मक याचका क्या है तो उपर अचनात्मक याचका उस व्यक्ति के लिए उप लब्ध अंतिम समयधानी को पाए है जिसकी पुनर विचार याचका को न्याले ने खारिच कर दिया हो उपर अचनात्मक याचका या समयधान में कोई उलेख नहीं है यह अवधाना सुप्रीम कोट ने रूपा असोक हुर्रा बनाम असोक हुर्रा और अन्यवाद में लिया है तो यह अप नाम याद रखेंगे ठीक है पुनर विचार याचका का उलेख समयधान के अनुछेद 137 क के तहत किया गया है यह अनुछेद सुप्रीम कोट को अपने दिये गए किसी भी फैसले या आदेश की समिक्षा करने का धिकार देता है तो जो अपने ही आदेश या फैसले पे जब समिक्षा करने की बात आती है तो आर्टिकल 137 आप याद रखेंगे मैं रिपीट करते र कि पुनर विचार याजका को उलेग समिधान के अनुछेद 137 के तहत किया गया है यह अनुछेद सुप्रीम कोट को अपने ही किसी फैसले या आदेश की समिक्षा करने का धिकार देता है ताकि न्याय की विभलता को रोका जा सके सही निर्ड़े सही लोगों तक पहुंचे ठीक है खंडित निर्ड़े स्प्लिट वरडिक्ट क्या है सुप्रीम कोट ने करनाटक हिजा प्रतिबंध मामले में खंडित कर दिया है जब किसी मामले में पिट्स और स्तमती से अपना बहुमत में निर्ड़े नहीं ले पाती तो उस इस्तिती में खंडित निर्ड़े दि पीठों का गठन किया जाता है, जिस मामले में खंडित निर्णा दिया जाता है, उस मामले की सुनवाई भारत के मुख नयाधीस सिज्ञाई द्वरा गठित एक बड़ी पीठ के द्वरा करती है। ये आप देख ले ना ठीक है मैं भारत का जो विधी आयोग है इसको देखते हैं LCI ठीक है तो केंद्र के नियायमूर्ति सिवा निवरित रितुराज अवस्थी की अधेक्षता में भारत का 22 विधी आयोग का गठन किया गया है तो ये आप नमबर याद रखेंगे 1955 में पहली बार विधी आयोग का गठन किया गया था तब से 21 विधी आयोग निवरित रितुराज अवस्थी तो जो इसका अध्यक्ष होता है वो एक पुड़कालिक अध्यक्ष होता है एक सदस सचीव सही चार पुड़कालिक सदस्य होते हैं पदेन सदस के रूप में विधी कार विभाग का सचीव होते हैं पदेन सदस के रूप में विधाई विभाग के सचीव होते हैं ठीक है अधिक्तम पांच अंसकालिक सदस्य होते हैं कार क्या है मवजूदा कानून की व्यापक और महतपुन जाच करना यह विधी और न्याय मंत्राले के लिए सलाहकार निकाय है चलिए आगे चलते हैं नार्को टेस्ट नार्को या नार्को एनालिसिस टेस्ट में सोडियम पेंटोथल नामक दवा को आरूपी के सरीर में इंजेक्ट हिया जाता है और यह उसे एक कृत्रिम निद्रावस्था या अचेतन अवस्था में ले जाती है सोडियम पेंटोथल या सोडियम थियो पेंटल एक जल्द असर करने वाली तेथा कम अवधी की एनेस्थेटिक यानी चेतना सुन करने वाली अवसुधी है यह दवा के बारवी ट्यूरेट वर्ग से सम्मंदित है यह एनेस्थेटिक अवसाद और सधी के रूप में केंद्री तंत्रिका तंत्र को प्रभाव डालती है सुप्रीम कोट सेल्वी बनाम करनाटक राजवाद के अनुसार किसी भी व्यक्ति पर नार्को एनालेसिस या पॉलिग्राप या ब्रेन मैपिंग टेस्ट उसकी सहमती के बिना जबर्जस्ती नहीं किया जा सकता साथ ही केबल उन परिक्षणों के नतीजों को सबूत के तोर पर स्विकार भी नहीं किया जाता है ठीक है राश्टी स्वचालित फिंगर प्रिंट प्रडाली क्या है हाली में ग्रिहम अंत्राले ने राश्टी स्वचालित फिंगर प्रिंट प्रडाली ठीक है क्लियर अब इसका अगर नाम पूशता है तो आप इसका नाम भी बताएंगे ठीक है कि क्या होता है इसका होता है नेशनल आटोमेटेड फिंगर प्रिंट आइडेंटिफिकेशन सिस्टम मैं रिपीट कर दे रहा हूँ नेशनल नेशनल, आटोमेटेड, आटोमेटेड, फिंगर्प्रिंट, प्रिंट, इडेंटिटिफिकेशंग, इसे राश्ट्री अपराध रिकार्ड ब्यूरो, एनसी आरबी ने विक्सित किया है, तो अगर विक्सित पूछ लेता है, तो आप बताएंगे, एनसी आरबी ने इसको विक्सित किया है, ठीक है, यह प्रडाली, मामलों के त्वरित और आशान यप्टान मदद करेगी, इसके तहट किसी अपराध के लिए ग्रप्तार किये अंकिय विशेष नेशनल फिंगर प्रिंट नंबर प्रदान किया जाएगा, किसी अपराधी के लिए इस विशेष आईडी का उपयोग जीवन परियंत किया जा सकता है, इससे बिभीन, एफाई यार के दर्ज, बिभीन, यानि भीन भीन अपराधों को ही, एक ही, जो NF AFIS के माध्यम से एक मृत ब्यक्ति के पहचान करने वाला देश का पहला राजी बन गया है, ठीक है, तो आप इसको भी याद रखेंगे, और यह नाम याद रखेंगे कि National Automated Fingerprint Identification System, ठीक है, NCRB के द्वारा विक्षित किया गया है, ठीक है, चलिए, नेक चेप्टर हमारा है, गवर्नेंस या अभिशासन के महत्वपुड पहलू Importance Aspects of Governance, यह लास्ट चेप्टर होगा, इसके बाद जो पॉलिटी है, उसका एक साल का जो करेंट फिर है, वो खत्म हो जाएगा, यानि Vision 365 का जो पॉलिटी सबजिक्ट है, वो पूरी-पूरी फिनिस हो जाएगी, इसका पहला टॉपिक है, इस चेप्टर का सहरी इस्थानी निकाए, ठीक है, Urban Local Bodies, ULB, देखें, एक बात याद रखना है, यह जो short term होते हैं, यह कभी-कभी दे देते हैं, उनको पता होता है, कि यहां से आप confused होंगे, तो यह ULB दे देता है, जब paper आप उठा के देखें अगर यहां पर दिया गया है, यह नहीं कई importance होगा, ठीक है, तो हाली में, दिल्ली नगर निगम संसोधन, अधिनियम 2022 को अधिनिमित किया गया है, इसमें दिल्ली के तीन नगर निगमों, यानि MCD की बात की जारी है, municipals, जो corporations होते हैं, उनकी बात की जारी है, municipal parties की, को विल नगर निगमों को आपस में विले कर दिया गया है, उनको एक रूप दे दिया के बिल्कुल नहीं, दिखे, दिल्ली नगर निगम संसोधन अधिनियम 2022 के द्वारा, दिल्ली नगर निगम अधिनियम 1957 में संसोधन किया गया है, इस संसोधन के द्वारा, अधिनियम में 2011 से प प्रपथम 1987 में ग्रिह मंतले दोरा गठित बाल किर्श समीती के दोरा प्रस्तावित किया देखे कोशन से यहां से भी उठ सकता है वो कौन सी समीती थी जिसके दोरा प्रस्तावन पास किया गया था ठीक है साथ ही 2001 में विरेंद्र प्रकास समीती के रिपोर्ट में इसे पुना बलप्रदान किया गया था और समीधान के अनुछेद 249AA के तहत संसत को किसी भी मामले पर कानून बनाने का धिकार है इससे ऐसे भी से भी सासित है जिन पर की विधान सभा कानून बना सकती है questions आना होगा UPSC में तो यहां से भी आ सकता है और state PCS में questions यहां से भी आ सकता है और समीती का नाम भी पूसकता है तो आपको यह चीज़े याद रखना है कि जो हमारे समीधान का जो आर्टिकल है 249239AA के तहत संसत को किसी भी मामले पर कानून बनान का धिकार होता है और अधिकार है इसमें ऐसे विशा भी सामिल हैं जिन पर भी विधान सभा कानून बना सकते हैं यानि क्या कहना जा रहा है कि राज सूची का अगर कोई विशा है उस पर भी हमारा जो संसद है वो कानून बना सकता है तो मर्ती सूची पर तो बनाता ही बनाता है तो दिखे बात वहाँ पर अनुसुची साथ से भी रिलेट करेंगे ठीक है चलिए आगे चलते हैं नगर निगमों के बारे में नगर निगम भारत की सहरी इस्थानी इस्तर पर संचारी सरकार का एक रूप है दस लाग से अधिक आबादी महानगरों के विकास के लिए कार करते तो नगर निगम का परामीटर भी याद रखना 10 लाग वाला ठीक है इनहें महानगर, पालीका, नगर पालीका, नगर निगम, नगर परिशत द्वारा आधी भी इनको कहा जाता है ठीक है एतिहासिग प्रिश्ट भूमी की बात करे तो जो पहला नगर निगम था 1688 में मदरास में इस्थापित किया गया था ये questions कई बार आ चुका है ठीक है आप इसको भी याद रिखाएंगे जो भारत का पहला नगर निगम था, 1688 में मद्रास में स्थापित किया गया था, बाद में 1726 में बामबे और कलकत्ता इसी तरह के नगर निगमों की स्थापना की गई थी, भारत के वायसराय लाड रीपन जिनका कारेकाल 1880-84 के बीच का था, नगर निगमों में निर्वाचन की सुरुवात की गई थी, ठीक है, और इसलिए भारत में इस थानी स्थापना के वर किसी को जनक किया जाता है, पिता कहा जाता है, तो लाड रीपन को कहा जाता है, यह आप नाम भी याद रखेंगे, लाड रीपन, जिनका कारेकाल 1880-84 का था, ठीक है, एक सामान इधाचा प्रदान करने वा सो सासन की प्रभावी काईयों की रूप में कार करने हे तू, इस थानी निकाय को सुदिड करने के लिए, 74 एवेंडमेंट, ठीक है, 1922 के द्वारा इसको इस्टेबल किया गया था, ठीक है, और समिधान का जो भाग 9A है के द्वारा इसको सामिल किया गया ठीक है, आगे चलते हैं, इस्थानी सो सासन के संस्थाओं की लेखा परिच्छा, जो कैग है C.A.G., ठीक है, आर्टिकल 148, जिला इस्तर पर अपनी उपस्तिदी का विस्तार करने की योजना बना रही है, इसके पीछे उदेश त्री इस्तरी यानि पंचायती राज संस्थ की लेखा परिच्छा बेवस्था पर नियंतरान इस्थापीत करना चाहती है, ठीक है, करना चाहा रही है, बरतमान में कैग के कारेकाल हैं, राजों की राजधानियों में इस्तित है, कैग का जो महा लेखा गार कार्याले राज के सरकारों के लेखाओं के लेखा प्रिक्षण के लिए जिमेदार है ठीक है अब प्राप्त जनकारी के नुस्तार जो कैग है अब सभी सरकारी खर्चों की निगरानी के लिए अपने समयधानिक अधिकारों का उपयोग करने का फैसला किया है भले ही बेयों के लिए या या राजकोसी से निकाला गया हो। तो ये कहीं न कहीं बहुत अच्छा पहल मान सकते हैं कि इनका जो विस्तार है अब भारत का जो त्री इस्तरी लेयर है पंचायती राज वहां तक भी अब जा रहा है लेखा परिक्छन करने के लिए। अगर कैक की बात करें ठीक है तो तमान नयाधिश के समान निकी सेवासरते होती हैं कैग संग और राज तथा विधान सभावाले के नसासित परदेशों की लेखाओं प्राप्तियों और ब्यायों का लेखा परिच्छा नहीं आडिट करता है या ऐसे प्राधिकारियों प्रस्वारी प्राधिकरणों या नि ठीक है, तो I hope so, कि हमने इसको देखा और विस्तार समझा कि क्या पूरा का पूरा मामला है, ठीक है, इस थानी सोसासन और इसकी लेखा परिच्छा के बारे में कर बात करें, तो संसद जो है 1992 में 73 और 74 समिधान संसोधन पारित किया था, इसमें राज के लिए जो नगरपालिक और पंचायती राज का बेवस्ता किया गया था, उनकी यहाँ पर बात कही गई है, तो 1992 का 73 और 74 जो समिधान संसोधन है, पंचायती राज और मिन्सिपल पार्टी की बाते यहाँ पर करता है, और उनुछे 243 जे क्या है, किसी राज का बिधान मंडल कानून के माध्यम से प खातों के रख रखाव और ऐसे खातों की लेखा परिच्छा के बारे में प्रावधान कर सकेगा, आर्टिकल 243 जे क्या है, किसी राज का बिधान मंडल कानून के माध्यम से नगर पालिकाओं द्वारा खातों के रख रखाव और ऐसे खातों के लेखा परिच्छा के बारे ब्रावधान कर सकेगा ठीक है भारत में भूमी अभलेखों का digitally करण भारत में भूमी अभलेखों के digital करण को बढ़ावा देने के लिए किन सरकार ने राज सरकारों में से इस्थानी सर्वर इस्थापित करने और उपपंजिकन कार्यालियों में इंटरनेट की गती बढ़ाने के लिए कहा है ठीक है डिजिटल डिजिटल लाइजेशन ओफ लेंड रिकॉर्ड इन इंडिया क्या है ठीक है तो इसके बारे में डिजिटल इंडिया भूमी अभिलेक आधोनी करण कारेकरम सरकार डिजिटल इंडिया भूमी अभिलेक जो आधोनी करण कारेकरम है D.I.L.R.M.P ठीक है इसका जो उद्देश से है क्या है अपडेट करने अपडेट किये गए भूमी अभिलेकों रिकॉर्ड की एक प्रडाली शुरू करना स्वचालित और स्वता दाखिल खारिज नामोतरन की शुरुवात करना लिखित एवं इस्थानी रिकॉर्ड का एकी करन दिखे ये multiple choice में भी आ सकता है ठीक है राजव पंजिकरन के बीच आपसी जुडाव के लिए एक प्रडाली शुरू करना बरतमान अभिलेक ठीक है के पंजिकरन अनुनिस्चित स्ववामित अधिकार वाले प्रडालीयों के इस्थान पर सामिल अधिकार की गारेंटी वाली निर्विवाद स्वामित अधिकार प्रडाली की सुरुवात करना ठीक है जो D.I.L.R.M.P है क्या है ये इसको आप बार बार पढ़ना ताकि आपका रिमाइड में बाते सुरक्षित रहें कि डिजितल इंडिया भूमी अभिलेक आधोनी करन कारकरम ठीक है यह 2016 में सुरु की गई केंदरी छेतर की यह योजना है ठीक है इसके त्रोटल तीन प्रमुग घटक है क्या है भूमी अभिलेकों का कम्पूटरी करन स्तरवेक्षण, पुना स्तरवेक्षण और पंजी करन का कम्पूटरी करन भारत में भूमी वास्तवी स्वामीतों को कैसे मानता दी जाती है भारत में भू स्वामी को अलग-अलग दस्तावेच के माध्यम से मानता दी जाती जिसमें सामिल है क्या रिकार्ट साब राइट्स अधिकार का अभिलेक भूमी धारक का नाम भुखंडों की संख्या उनका आकार राजसोदर क्रिसी भूमी के लिये जैसे की विवरण सामिल होते हैं नेक्स्ट है पंजिक्रित बिक्री अभिलेग ठीक है क्या है इसमें यह साबित हो सकता है कि संपत्ति एक ब्यक्ति से दुसरे ब्यक्ति को बेची गई है और ऐसी बिक्री पर करोगा भुखतान किया गया है ठीक है तो आई होप कि आप इसको रिमाइंड रखेंगे भूमी क्या है जो भूमी परियोजना है यह केंद्र और करनाटक सरकार द्वारा सयुक्त रूप से बितपोसी तक परियोजना है इसका उद्देश करनाटक में कागजी भूमी अब लेखों का डिज्टली करन करना और भूमी रजिस्ट्री में हुए परिवर्तन को दर्ज करने के लिए एक सौप्टवियर प्रडाली त्यार करना तेलंगाना की धर्नी परियोजना क्या है ठीक है जो डेटा है डेटा को ब्यक्तिकत भूखंड के मानिचित्र के साथ एकित करना तो यह आप याद रखें कि भू नकसा क्या है ठीक है भूमी क्या है धर्नी क्या है तो यह राज का नाम के साथ भी आप से बाते पूछी जा सकती है सतत विकास लच्छों का इस थानिय करन आई होप कि आप ये पढ़ लेंगे देख लेंगे जो SDG होते हैं वो 17 उसके टोटल टारगेट लग्ष है सबजेक्ट हैं एक समुच्चे है एक लंबी गरीबी उनमूलन असमानता अन्याय के विरुध संघर्स तथा 2030 तक जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए संबंधित है SDG को 2015 में सयुक्त राष्ट सतत विकास सिकर समयलन में अपनाए गया था तो ये आप याद रखेंगे कि जो SDG है SDG है 2015 में सयुक्त राष्ट सतत विकास सिकर समयलन क्यों द्वारा अपनाए गया था भारत में इस्थानी विकास नेती का एक लंबा धाचा प्रदान करने है तो SDG को प्रियोग करना है ठीक है चलिए आगे चलते हैं एक भारती प्रसासनिक सेवा आयस अधिकारी का इस्थिपा और उसकी पुनर बहाली के नियम क्या है 2019 में आयस पसे इस्थिपा देने वाले एक अधिकारी पुनर बहाल कर दिया गया है अखिल भारती सेवाओं आयस भारती पुलिस सेवा ठीक है और भारती वन सेवा आयस की बात की जारी है कि एक अधिकारी का इस्थिपा अखिल भारती सेवा यानि मृत्यू सहू सेवानिवरित लाव नियम 1958 के नियम 51 और 51 ए द्वारा सासित होता है तो ये भी आप याद रखना कि मृत्यू सहू सेवानिवरित लाव ठीक है अधिकारी के लिए भी इसी तरह के नियम है इस्थिपा प्रस्तुत किया है समख्ष प्राधिकारी द्वारा उसकी सुक्तिती से पहले उसे वापस लेने की लिखी सूचना भेजता है तो इस्थिपा सुता वापस ले लिया गया समझा जाएगा केन सरकार द्वारा इस्थिपा वापस लेने का अन्रोज स्युकार नहीं किया जाएगा यदि एक सदस किसी एक राजनितिक दल या किसी भी संगठन से जुड़ा हो और राजनिती में भाग लेता हो एक सदस किसी भी राजनिती का अंदोलन या राजनिती गतिविधी में भाग लेता है या किसी अन्रीके से सहायता करता है या किसी बिधाई का या इस्थानि प्राधिकरण के चुनाव के समद में प्रचार करता है या अपने प्रभाव का उपयोग करता है या भाग लेता है ठीक है एक आयस अधिकारी का इस्तिपा प्रस्तूत किया जाना चाहिए राज में सेवारत अधिकारियों के मामले में राज मुख सचीव के समक्च एक अधिकारी जो केंद्री प्रतिन्यूक्ति पर है और मामले से समदित मंत्राले या विभाग के सचीव के समक्च ठीक है तो I hope कि आप इसको समझ चुके हैं और समझ रहे हैं कि क्या बात की जा रही है IS के समंध में कार्मीक और प्रसिक्षण विभाग DOPT में राज मंत्री से समधी जुड़ा होता है और इनके इस्थिपे की जो भी प्रोसीजर होता है निउक्ती की वो देखते हैं IPS के समझ में ग्रिह मंत्री, बन सेवा के समझ में परियावरण, बन और जलवायू परिवर्तन मंत्री इस मामले को देखते हैं तो I hope कि इसको समझ के मैं इसको रिपीट करूँ कि संबंधित, संवर्ग, राज के अनुसंसा प्राप्त होने के बाद ही समझ जो प्राधिकारी या कें सरकार का धिकारी इस्थिपा पर विचार किया जाता है या करता है तो IS के लिए अगर इस्थिपा की बात की जा रही है तो DOPT विभाग देखता है, ठीक है IPS के लिए ग्री मंत्री का डिपार्टमेंट देखता है, और OFF कि बात किया जाता है तो जलबायू, बर्यावरण, URL ऑ जलबायू परिवरतन मंत्री का ये डिपार्टमेंट होता है ठीक है, मिसन कर्म योगी क्या है, हमारे लिए important है एक एक्रित सरकारी ऑनलाइन प्रसिछण प्लेटफॉर्म है इसके तहत सभी कर्मचारी को उनकी रैंक के ध्यान में रखे बिना उनके कार छेत्रों के आधार पर निरंतर प्रसिछण प्रदान किया जाता है इसका उद्देश न्यू इंडिया के विजन के अनुसार उचित द्रिष्टी कोड कौसल और ज्ञान के साथ भवी से के लिए तयार सिविल सेवा का निर्माण करना है आरंभ क्या है इसे भारत सरकार ने सुरू किया है यह सिविल सेवकों के प्रसिछण के लिए प्रथम कौमन फाउंडेशन्स कारकरम है राश्टी प्रसिछण निती इसे 1996 में अपनाया गया था 2012 में इसकी समिक्षा की गई इसके निमलिखित उद्देश से है क्या नागरिकों के आवसकता को पूरा करने के लिए उत्तरदाई एक पे सेवर निस्पक्ष और कूसल सिविक सेवक तयार करना दुसरा क्या है यह सुनिशित करना की सिविल सेवकों के पास आवस्या ज्यान कोसल और दिर्ष्टी कोड हो जिससे की वे अपने निर्धारित कारियों को करने में सक्षम हो लेटरल इंटरी इसके तहट केवल पदुनती के माध्यम से नियमित सेवल सेवकों को निवत करने की बजाए प्रसासनिक पदनाकुरम के मध्य वरिष्ट इस्तर पर संबंधित कारिछेतर के विशसग्यों को प्रत्यक शुरूप से सामिल करना यानि बात लेटेंट में कहा जा रहा है बहुत ये मुद्दा भी बना था चर्चा का कि ऐसा निक एक आईयस नहीं सची उपद पर जाएगा किसी भी डिपार्टमेंट में और अपने अनभव को सेर करेगा अगर कोई प्राइबेट सेक्टर का कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो विशसग्यता रखता है किसे एक पर्टिकलर छेतर में तो उस सरकारी डिपार्टमेंट में जिस छेतर से वो जुड़ा हुआ है उसके अनभवों का यहां पर फायदा उठाया जा सकता है यानि प्राइबे आज में पुलिस आयुक्त प्रणाली लागू की जाएगी और कहां कहां किया जा चुका है तो लखनव, नोएडा, कानपूर, वानसी में किया जा चुका है ठीक है क्या होता है दोनों में अंतर ठीक है तो देखे जो पुलिस आयुक्त प्रणाली है यहां पर जो सहर में जो पुलिस बल की कारप्रडाली के लिए उतरदाई होता है ठीक है जो पुलिस आयुक्त होता है एक एक्रित पुलिस कमान सरचना का प्रमुख होता है वह सहर के पुलिस बल की कारप्रडाली के लिए उतरदाई होता है राज सरकार वह राज पुलिस के प्रमुख के प्रति जबा आपदे होता है जो पुलिस आयुक्त होता है सीपी के पद पर उप महा निर्यच्छक या उसके उपर के रैंक वाले अधिकारी की नियुक्ति की जाती है उसे विसेश सयुक्त अपर उपायुक्त द्वारा सहायता प्रदान की जाती है ऐसे पुलिस अधिकारी के पास निवार पूल जगों पे जो बिवस्था है यालिक कमान प्राली डिसियस है वहां पर जो 144 की धारा है वह डियम के अंतर गत इस पस को डिस्टिक मजिस्टेट की सक्तियां वह करतब प्राप्त होते हैं, ठीक है, यह दोहरी जो पुलिस आयूक्त प्राली यालिक कमिसेन रेट सिस्टम ह यहाँ पर जो पुलिस डिपार्टमेंट है उसको डिश्टिक मजिस्टेट की सक्तियां वो करतब भी प्राप्त होते हैं या सक्तियां बिनमै नियंतर और लाइसेंसिंग से समधित होते हैं पुलिस उधारों पर सुझाव देने के लिए गठित अलग अलग समयतियों ने 10 लाग से अधिक आवादी वाले सहरों में पुलिस आयुत प्राली इस्थापित करने के सिफारिस की है जो नॉर्मल जैसे बिवस्ता चलती आ रही है तो हरी कमान प्राली यानि पुलिस प्रसासन और डिस्टिंग मजिस्टर के जो सासन होता है वहाँ पे क्या बात कहज़ा रहा है इस प्राली के तहट जिले में जिला मजिस्टेड और पुलिस अधिक चक एस्पी सकतियों के जिम्यदार साज़ा करते हैं दोनों लों सकतियों का डियम को गिरपतारी वारंट वा लाइसेंस जारी करने का कार सौपा जाता है जबकि स्पी के पास अपराद की जाच करने और गिरपतारी करने के सकति एवं जिम्यदारियां होती है इस बिवस्था को सकतियों के केंदेकर्ण को कम करने और जिला इस्तर पर पुलिस को डियम के प्रती अधिक जबाबदे बनाने के लिए इस्थापित किया गया है तो दोनों का देखे हमने अंतर समझ लिया कि थोड़ा सा पावर का बटवारा हो जाता है इन दोनों में ठीक है चलिए आगे चलते हैं मेग हाले उद्यम इस्थापत पर्योजना क्या है हाली में मेग हाले की इपरस्ता पर्योजना का उद्यश डिजिटल परद्योग्यों की सकती का उपयोग करने वाले लोगों के लिए सेवा विबरण और अभिसासन का में सुधार करना है इसे इलेक्ट्रोनिक्स और सुचना प्रद्योगी मंत्राले तथा मेग हाले सरकार के स्विप दूरूप से लांच किया गया है तो यह आप याद रखना इसका जो लग्ष है 2030 तक मेग हाले को एक उच्छे आयवाला राज बनाना है या अपनी तरह की पहली पर्योजना है जो भारत के राष्ट्री उद्यम इस्थापत ती फ्रेमवर्ग पर आधारित है मेग याद रखना गवर्णिंस पर्यावरन अवसरचना प्राथमिक छित्रक उद्यम सीलता और मानो संसाधन 2030 तक मेग हाले को एक उच्छ आयवाला राज बनाने के लिए टार्गेट के लिए शुरू किया गया है ठीक है I hope सो आप इसको देखेंगे जो चे मैं छोड़ रहा हूं important ऐसा नहीं है आप इसको please देखेंगे 2022 का worldwide governance indicators क्या है ठीक है so I hope क्या आप इसको देख लेना please ठीक आगे चलते हैं 2077 आप इसको भी देखेंगे कि क्या है 2022 के सुचकांग में भारत 180 देशों में से 150 इस्थ पर आया है, पिछले वर्स 142 वें इस्थान पर था, ठीक है, आगे चलते हैं, जनगर्ना कस्बे क्या होते हैं, ठीक है, मेगाले सरकार ने राज के जनगर्ना कस्बों में मनरेगा कारेकरम सुरू किया है, जनगर्ना कस्बे एक ऐसे छेत्र होते हैं, जिन्हें राज सरकार एक कस्बे के रुप में परिभासित नहीं करती है हला कि यह सहरी विशेस्ताओं से युक्त होता है तो ऐसा छेत्र, ऐसा जगें, ऐसा एरिया जो कि एक सहरी विशेस्ताओं से लिप्त होता है तो सरकार इसको कस्पा के रुप में नहीं करता है वहाँ पर उने क्या किया है कि मन्रेगा को सुरू किया है जिसमें कि 100 दिन की रोजी पक्की होती है 100 दिन काम दिया जाता है ठीक है जनगर्णा कस्बों को परिभासित करने के लिए कुछ 3 सड़ते हैं क्या क्या इनकी जो जनसंख्या है वह 4000 या उससे अधिक होनी चाहिए इनका जनसंख्या घनतों कम से कम 400 ब्यक्ती प्रती वर्ग किलोमेटर होना चाहिए यानि एक वर्ग कीमी में 400 ब्यक्ती निवास करने होनी चाहिए वासिस्थान के अधार पर 75 परचत अधिक पुरूस गैर क्रिसी कारे बल का हिस्सा होनी चाहिए यानि जो 75 परशेंट पुरूस हैं गैर क्रिसी कारे में लिप्त हो सरकारी बिग्यापन मद्रास हाई कोट ने तमिलनाडू सरकार को 44 सतरंज ओलंपियाड के बिग्यापन में राष्टपति और प्रधान मंत्री की तस्वीरों को सामिल करने के निदेश दिया है कॉमन काज बनाम भारत संगवाद 2015 में सुप्रीम कोट के बिग्यापनों पर होने वाले सरकारी खर्च के तरीकों को बीनेमित करने की बात कही गई थी सुप्रीम कोट ने सरकार के बिग्यापन नीती एल आर माधो समीती का गठन किया था समीती ने सुझाओं के आधार पर सुप्रीम कोट ने कहा कि सरकारी बिग्यापनों में राजनीतिक दल के प्रतीक लोगों या ज़ंडे का अपयोग करने के अनिवार रुप से बचा जाना चाहिए यानि कोई भी राजनीतिक बार्टी अपना ज़ंडा अपना लोगों इस्तिमाल नहीं करेगा जहां पर उसकी कोवर्मेंट हो सरकारी बिग्यापनों में राजनीतिक दल के प्रतीक लोगों ठीक हमने देख लिया इस बिग्यापन को किवल राष्टपती प्रधान मंत्री या मुख नयाधिस या राजपाल या मुख मंत्री के तस्बीरों का ही उपयोग किया जाना चाहिए किसी अपने परशनल पार्टी के परशनल ज्हंडे किसी लोगों का एट वहाँ पर नहीं को चटता ठीक है रूल आफ लॉल अफ लॉइन्डेग्स क्या है 2022 के Rule of Law Index में भारत का 140 देशों में 77 नंबर पे आया है आप इसको देखना 200 बैंक की Ease of Doing Business Ranking के सुधार के बाद अब सरकार का ध्यान Rule of Law Index को बहतर करने के लिए इसको और प्राप्त करने पर है Rule of Law Index के निधान 8 धारकार को पर होता है कौन-कौन सरकारी सक्तियों को प्योग में बाधा, भष्टाचार की अनुपस्तिती, सरकार का खुला स्वरूप, मौलिक अधिकार, काणुब्यवस्था और अनुरच्छा बिनामक, प्रवरतन, नागरिक न्याय तथा अपराधिक न्याय सत्रू संपत्ति केंद्री अनुवेसर्ड ब्यूरो सिवियाई के कथित तोर पर प्रमुख ब्यवसाइक भूमी को पट्टे पर देने के लिए सत्रू संपत्तियों का प्रवंधन करने वाले अधिकारियों खिलाब प्रथमिता दर्ज की गई है सत्रो संपत्ति क्या होता ऐसे लोगों की संपत्ति जो भारत पाकिस्तान यूद 1965 और 1971 के करण भारत से पाकिस्तान में जाकर बस गये हैं भारत की रक्षा नियमों के तहट भारत सरकार ने पाकिस्तान के नागिता ग्राण करने वाले लोगों की संपत्ती को और कमपनियों को अपने अधिकार में ले लिया था ये सत्रु संपत्ती अभिराचक के अधियन 1962 के भारत चिन यूद के बाद चीन को प्रवास कर जाने वाई लोगों को छोड़ी गई संपत्ती के मामली में भी ये प्रावधान किया गया है उपयुक्त प्रावधान सत्रु संपत्ती अधिनियों 1968 यानि 68 द्वारा सासीत है सत्र में संस्वन किया गया था इस संस्वन द्वारा यह उपपन किया गया कि सत्रु संपत्ती अभिरच्छन यानि कुस्टोडियम की अधिन बनी रहेगी भले ही सत्रु विशया सत्रु फर्म एक सत्रु नह हो ठीक है भारती धोज सहिता 2002 यह चर्चा में है इसको देख लेते हैं और आहिए उपसो यह लाश्ट टॉपिक है इस विडियो का और इस सब्जेक्ट का हाली में भारती धोज सहिता में संसुदन किया गया है इसके तहत राश्टी धोज को अब दिन के साथ साथ रात में भी फहराया जा सकता है साथ ही धोज को खुले अत्वा किसी आम नागरी के घर पे भी फहराया जा सकता है इसके पहले तिरंगे को किसी भी मौसम में केवल स स्थुरियाज तक ही फैरा जा सकता था यह सहिता राश्टी धोच के प्रदर्शन को नियंतित करने वाले सभी कानून प्रथाओं अभी समयों और निर्देसों दिशा निर्देसों को संकलन है यह नीजी सारुजनिक और सरकारी संस्थानों द्वारा राश्टी धोच के पादन में मसीन निर्मित पॉलिष्टर का उपयोग करने के अनुमती प्रदान की गई हैं करते हैं पहले खादी कहीं था बस इससे पहले केवल हाथ से काते बुने खादी निर्मित धोजों का अनुमती थी FCI तिरंगे के अब प्रतिबंधित प्रदर्शन की अनुमती तब तक देता है जब तक धोज का प्रतिष्ठा और गरिमा का सम्मान किया जा रहा हो ठीक हैं इसे तीन भागों में बाटा गया है तिरंगे का एक सामान भितरण सारवजनिक और निजी निकायों तथा सैचडिक संस्थानों द्वारा प्रतर्शन पर नियम सरकारी और सरकारी नियमों द्वारा प्रतर्शन किये गए नियम तो इबरिबड़ी प्रोटल ये पॉलिटी का पार्ट 3 था ठीक है जो की वीजन ठीक है पीटी 360 फाइब का ये सेगमेंट चल रहा था आज वीजन 365 का जो पॉलिटी है वो पुरा कम्प्लीट हो चुका है तो आई होब कि आप पार्ट 1 देख लिये होंगे पार्ट 2 देख ये होंगे या देख रहे होंगे आज ये पार्ट 3 है अब यहां से वीजन पॉलिटी 365 का जो सेगमेंट हो बुरा कम्प्लीट हुआ अब हमारा जो वीजन पॉलिटी 365 वन येर करेंट इफर कम्पैलेसंस होगा उसको हम अपडेट करेंगे तो देखिए कि अगला सब्येट ह हम क्या लेकर आते हैं ठीक है फिलाल पॉलिटी का इंज्वाय करिए और एक्जाम के रिलिमेंट अगर आपको डिस्क्न लगता है तो प्लीज आप पार्टिसिपेट करिए और इसका सौट नोशने थांकियो सो मच वाचिंग